हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani energy solutions की और इसकी लेटेस्ट अभी अभी ताज़ा जो है अगस्त महीने की जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न आ चुकी है, जो इसका क्यूआईपी आया था उसके बाद की। सब्सक्राइब ज़रूर करें ऐसी जानकारी के लिए, और अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न को जो है अच्छे से समझिए और टेक्निकल चार्ट की अगर जो है कल की आपने वीडियो नहीं देखी तो वो आप ज़रूर देखें। इसके ऊपर डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर हम एनालिसिस करते हैं, आगे प्राइस कहाँ तक जा सकता है उसके ऊपर हमने एनालिसिस की है। तेज़ी की संभावना रह सकती है, थोड़ा वक्त लग सकता है। यहाँ पर ज़रा देखें, जून महीने से अगस्त की अगर बात करें, यहाँ पर हम देखेंगे इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न कितना किसके अंदर चेंजेस आया है। सबसे पहले बात करें यहाँ पर प्रमोटर्स की, तो प्रमोटर की हिस्सेदारी जो है वो घटी है, 75% से घटकर वो रही 69.59%, तो पाँच एक परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी घटी है। और ये जाहिर सी बात है कि ये जो उन्होंने क्यूआईपी लाया, शेयर बेचे और क्यूआईपी लाया, पैसा इकट्ठा किया, तो उस वजह से ये जो हिस्सेदारी यहाँ पर कम होती हुई दिख रही है। और यहाँ पर अब अच्छी बात दिख रही है कि एफ आई आईज उनकी हिस्सेदारी बढ़ी है, साढ़े पंद्रह परसेंट से बढ़कर सवा उन्नीस परसेंट की हो गई है। अच्छा खासा एफ आई आईज ने इसके अंदर जो है हिस्सा लिया क्यू आई पीज़ के अंदर। यह चीज़ जो है यहाँ पर कॉन्फिडेंस शो कर रही है। और एक चीज़ डी आई आईज भी, वो भी कम नहीं है। डी आई आईज ने भी चार परसेंट से बढ़ाकर अपनी हिस्सेदारी सवा पाँच परसेंट के आसपास की कर दी, उसके अंदर भी सवा एक परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी बढ़ी है। उन्होंने भी जो है क्यू आई पी के अंदर भाग लिया होगा। साथ साथ पब्लिक की अगर बात करें, उनकी भी हिस्सेदारी ये दो महीनों के अंदर अंदर बढ़ी है, साढ़े पाँच परसेंट से बढ़कर ज़ीरो पॉइंट पाँच पॉइंट चौरासी परसेंट यानी कि ज़ीरो पॉइंट तीस परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी पब्लिक ने भी जो इसकी भी हिस्से होल्डिंग बढ़ी, तो ये भी चीज़ यहाँ पर अच्छी दिख रही है। ओवरऑल यहाँ पर क्या दिख रहा है कि इन्वेस्टर का जो कॉन्फिडेंस है वो जो है यहाँ पर बढ़ा है, यहाँ पर साफ साफ ये चीज़ दिख रही है। और यहाँ पर एक चीज़ और है कि ये जो प्रमोटर की हिस्सेदारी आपको घटती हुई दिख रही है, लेकिन उससे पहले अगर आप देखें कि यहाँ पर ज़रा देखें जून महीने में उनकी हिस्सेदारी कितनी थी, पहले 68% थी, जैसे कि यहाँ पर से ये थोड़ी सी घटी थी। उसके बाद प्रमोटर ने खुद ने यहाँ पर सितम जून से सितंबर की अगर बात करें तो ऑलरेडी माल खरीद लिया था, तब बाई किया था और अब ये थोड़ा सा सेल किया है क्यूआईपी, और वो भी बिजनेस के लिए, वो पैसा जो है बिजनेस के अंदर वो यूज़ कर सकते हैं, उससे कंपनी को फ़ायदा हो सकता है, शेयर का प्राइस भी ऊपर जा सकता है। अब यहाँ पर एफ I S को ज़रा देखें, उनके पास जो है यहाँ पर इस जून के अंदर, जून 2023 में 19% ही हिस्सेदारी थी। वो धीरे धीरे कर कर क्या कर रहे थे, अपना माल यहाँ पर अगर देखें तो बेच रहे थे। यहाँ तक अगर बात करें पिछले क्वार्टर की, जून क्वार्टर की, अब उनका भी कॉन्फिडेंस बढ़ा है, यहाँ पर यह दिख रहा है। फिर से उनकी हिस्सेदारी जो है जितनी यहाँ पर थी उसके आसपास ही चली गई, 19% के आसपास। डी I S की बात करें तो उनकी हिस्सेदारी तो यहाँ पर बड़ी है अच्छी खासी, तो ये चीज़ भी यहाँ पर कहीं ना कहीं एक कॉन्फिडेंस शो कर रही है। ऐसा लग रहा है कि इन्वेस्टर का जो है कॉन्फिडेंस वापस से इसके अंदर बढ़ रहा है। एफ I S जो पहले अच्छी खासी 20% 19% के आसपास की हिस्सेदारी यहाँ पर रख रहे थे, उनकी हिस्सेदारी कम हुई थी तो वो वापस से बढ़ चुकी है। तो ये चीज़ यहाँ पर अच्छी दिख रही है। और ये ताज़ा ताज़ा जो है अगस्त महीने की है और इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न, इसके ऊपर कुछ रिक्वेस्ट भी आए थे, कुछ कमेंट्स भी आए थे, इसीलिए जो है इसके हमने शेयर किया। ओवरऑल जो है सब कुछ यहाँ पर अच्छा लग रहा है। अब यहाँ पर इसके चार्ट को ज़रा देख लेते हैं, कितने टाइम में कितने रिटर्न दिए इन्हें। सो एक दिन की बात करें, कल के दिन 4% ये भागा। एक महीने की बात करें तो 10% के आसपास की तेज़ी। एक साल की अगर बात करें तो 36% के आसपास की तेज़ी। कौन सा बैंक अगर देखें तो इतने रिटर्न देता है 36% के एक साल के अंदर, 7-8% के मुश्किल से जो है रिटर्न मिलते हैं। तो इसके अंदर देखें तो अभी इतनी ज़्यादा तेज़ी आई नहीं, फिर भी अगर देखें एक साल के अंदर इतने रिटर्न दिख रहे हैं। और अगर आप लंबे समय की बात करें तो आपको मतलब कि देखना पड़ता है, 5 साल की अगर बात करें तो 430% तक के रिटर्न दिए अब तक। इतनी गिरावट आने के बाद भी, ये जब भागा था तब तो रिटर्न और भी अच्छे खासे हो गए, लेकिन इतनी गिरावट आने के बाद अब जब ये थोड़ा सा बाउंस बैक आया है फिर भी इतने अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पर दिख रहे हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आगे भी जो है मीडियम टू लॉन्ग टर्म की बात करें तो एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है, क्योंकि इसके फंडामेंटल जो है मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं। और सो आज के वीडियो में इतना ही। और अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो वो कल की वीडियो आप ज़रूर देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखी तो। और कल भी हम चर्चा करेंगे चार्ट के ऊपर, क्योंकि ये जो इतनी तेज़ी आई है आगे प्राइस कहाँ तक जा सकता है उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। साथ साथ टेक्निकल चार्ट के हम ऊपर अंदर हमने बात की थी कि इसके अंदर एक गोल्डन क्रॉसओवर हुआ है, तो उसके उसका भी फ़ायदा मतलब कि इसको मिल सकता है। अगर सब कुछ बढ़िया रहता है तो एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है। सो कल वापस से चर्चा करेंगे। तो अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई है, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.